अभी रिसेंटली पहुचा मैं मत्रा, टाइम कम और काम थोड़ा अरजेंट था, लेकिन अब क्रिष्णा की नगदी में आई गए थे, तो दर्शन भी जरूरी थे, लोहे के पुल पे मैं आगे बढ़ा, उपर से यमना जी के दर्शन किये, उनको नमन किया, वैसो तो इस इन थी, लेकिन experience हो गया, फिर मैं आगे बढ़ा, जैसे ही पुल को पार किया, नीचे पहुचा बंगाली घाट, बंगाली घाट से जैसे ही यमना जी के दर्शन किये, तो थोड़ा confused हो गया, कि मैं मत्रा में हूँ, ये दिल्ली है, क्योंकि यमना जी का हाल वहाँ बहुत ब जा रही है, विश्राम घाट और उद्वार का दीश मंदिर के लिए, उस पर मैं आगे बढ़ गया, थोड़ी दूर आगे बढ़ा, तो हूँ देखा तो यमना जी की शादी हो रही थी, अब आप पूछेंगे यमना जी की शादी क्या होती है, जो भक्त मनो कामना करते हैं, और उनकी मनो कामना जब पूरी हो जाती है, तो वो आते हैं, और सांकेतिक तोर पे अपनी आस्ता परकट करने के लिए एक इस तरीके का रिचुल करते हैं, बेसिकली वो एक तरीके से कर्णियादान करते हैं यमना जी का, और काफी सारी नाओं को, बोट्स को इकट्टे किय जाता है, और चुन्नी और साडी से बांध के एक छोड से दूसरे चोड पर उस चुन्नी को और पूरी यमना जी के ऊपर उसे उड़ाया जाता है, थोड़ी देर वहां खड़ा रहा, देखा, चीजों को समझा, और फिर मैं आगे निकल गया, द्वारकादीश मंदिर के लि और उसके बाद फिर दुपैर में चार बज़े के बाद रात के नो बज़े तक आट बे तक चलते हैं, तो टाइम कम था मुझे वापस भी जाना था, लेकिन अब मन बनाई लिया था, तो दर्शन करने पहुँचके द्वारकादीश मंदिर जैसा सोचा था, मंदिर के पहुँचके जनम भूमी अब जनम भूमी का भी मुझे पता था कि वो भी बन मिलेगी, लेकिन क्योंकि दर्शन करने थे, बाहर से ही सही, हाजरी तो जरूरी है, तो पहुँचके हम जनम भूमी, जनम भूमी के गलियारे को अच्छे से नहारा, और आसपास मुझे लगा कि मैं ही एक अकेला यहाँ पर इस तरीके से आया हूँ, बट काफी लोग में उरको ऐसे मिले, जो बाहर से ही चीजों का आनंद ले रहे थे, अब क्योंकि जनम भूमी आ गए थे, तो पोटा कुंट भी जाना बनता था, तो जनम भूमी के गलियारे में आराम से रहंकते रहंक पोटा कुंट, इस से उमीद थी कि शायद हमें यहाँ पर इंट्री मिल जाएगी, क्योंकि ये दिन में सुबह जग खुलता है, तो शाम को बंद होता है, इसके बीच के बंद होने का कोई सा ऐसा समय नहीं होता, जैसा मुझे पता था, और ऐसा बोर्ड पे भी लिखा अच्छे से पोटा कुंट को नहारा, और थोड़ा से रिफ्रेश होने के लिए एक कप चाय पी, अब क्योंकि समय की पावंदी थी, और वापस भी आना था, तो वापस से जनम भूमी के दर्शन करते हुए, शमा मांगते हुए, और ये वादा करते हुए, कि दुबारा यह पर आएंगे तो समय के साथ आएंगे और अच्छे से दर्शन करके ही जाएंगे, और वहाँ से मैं पहुंचा मतरा जंक्शन, मतरा जंक्शन से ही मुझे वापस दिल्ली के लिए ट्रेन लेनी थी,